अत्यंत विचारणीय। एक आदमी ने एक विज्ञापन दिया कि उसे उसकी चिंता करने वाला एक आदमी चाहिए। वेतन वो जो मांगेगा, मिलेगा। विज्ञापन देखकर एक बेरोजगार तुरंत उसके पास गया और उसने उसके लिए चिंता करने वाली नौकरी के लिए दस हज़ार महीना सैलरी की मांग की। विज्ञापन देने वाले ने उसे दस हज़ार देना स्वीकार कर लिया और कहा कि तुम अभी से अपनी नौकरी शुरू कर सकते हो। नौकरी शुरू हो गई। अब मालिक ने उसे अपनी सारी चिंताएँ बता दी। मेरी महीने की आमदनी पचास हज़ार है। बच्चों की फ़ीस दस हज़ार महीना है। मकान का भाड़ा पंद्रह हज़ार महीना है। घर का खाने पीने पर खर्च पंद्रह हज़ार है। मेरे रोज ऑफ़िस जाने का खर्च महीने भर का पाँच हज़ार है। धोबी का खर्च महीने का तीन हज़ार है। काम वाली बाई को दो हज़ार महीना देना होता है। महीने में एक बार हम लोग कहीं घूमने जाते हैं, उसमें कम से कम पाँच हज़ार लग जाता है। अब चिंता करने वाला आदमी से बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने कहा, मालिक आपका अभी तक का खर्च पचपन हज़ार है और अभी आपने मेरा दस हज़ार सैलरी उसमें नहीं बताया है तो सब लेकर पैंसठ हज़ार हो गए, आमदनी आपकी पचास हज़ार है, बाकी पैसा कहाँ से लाएँगे? मालिक ने कहा, उसी के लिए तो तुम्हें रखा है, अब तुम दस हज़ार में रहे हो मेरी सारी चिंता करने के लिए तो मैं क्यों चिंता करूँ, अब ये चिंता तुम करो कि बाकी पैसा कहाँ से आएगा। नेताओं द्वारा खैरात बांटने की भी चिंता देशवासियों को ही करनी होगी क्योंकि नेता अपनी जेब से किसी को एक धेली नहीं देगा। सारा पैसा हम देशवासियों से ही लिया जाएगा। टैक्स बढ़ेगा, फिर महँगाई बढ़ेगी और देश का गरीब और निम्न मध्यम वर्ग उस महँगाई और टैक्स की चक्की में पिसेगा। देखिएगा कहीं दस हज़ार महीना पाने के लालच में उस पैसे की व्यवस्था की चिंता में आप भी न पड़ जाएँ।